गुड इवनिंग, कैसे हो आप? चलो आज अपन दोबारा एक छोटा सा टॉपिक लेके आए हैं आपके न्यूट्रिशन का। ANM के अंदर जो मोस्टली ये जो टॉपिक है, जो टॉपिक अपने ANM के अंदर जो डिस्कशन किया जाता है वो है प्राइमरी हेल्थ केयर का। GNM के अंदर जो ये टॉपिक डिस्कशन किया जाता है ये मोस्टली है न्यूट्रिशन का, और न्यूट्रिशन मोस्टली GNM के अंदर आती है कम्युनिटी के अंदर। तो चलो अपन एक छोटा सा इसका टॉपिक ले लेते हैं। अब छोटा सा टॉपिक क्या है वो आपने बहुत बार है पढ़े हैं। ये अपने एक्टिविटी ऑफ डेली लिविंग के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब एक्टिविटी ऑफ डेली लिविंग का मतलब क्या होता है, ये अपने हर घर के अंदर, घर में भी इसको फॉलो कर सकते हैं। फॉलो मतलब मोस्टली घर के अंदर भी अपन फॉलो कर सकते हैं। और इसके अंदर मोस्टली अपने घर के अंदर मोस्टली क्या करते हैं अपन इसको यूज में करते हैं। अपना भोज टॉपिक का नाम है भोजन पकाना। तो एवरी जो भी नर्सिंग के स्टूडेंट हैं, ANM, GNM, BSc, post BSc, MSc, post BSc, तो वो इसको कुकिंग फूड को FOOD COOKING सारे करते हैं। हर के घर में फूड का कुकिंग किया जाता है और अपन को ये सबको फूड का कुकिंग आना चाहिए। और नर्सिंग फील्ड में तो स्पेशली सबको आना ही चाहिए। तो इसके अंदर FOOD COOKING क्या होता है, ऐसा भी एक क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन क्या आता है कि FOOD COOKING किसे कहते हैं, FOOD COOKING के प्रिंसिपल और इसकी जो टेक्निक है, मेथड है, इसको डिटेल से एक्सप्लेन कर रहा हूँ। मतलब FOOD COOKING के कौन-कौन से मेथड हैं, इसके क्या प्रिंसिपल हैं और इसे किसे कहते हैं, इसके बारे में ऐसा एक बड़ा क्वेश्चन आता है। ANM और GNM दोनों में आता है। तो इसके बारे में अपन पढ़ते हैं। सबसे पहले अपन इसकी डिस्कशन करते हैं परिभाषा। परिभाषा फूड, फूड का मतलब खाना है, मतलब भोजन है, ये ऊपर दिया हुआ है भोजन है। और पकाना का मतलब उसको प्रिपेयर करना, मतलब खाने के योग्य बनाने को ही अपन क्या कहते हैं, कुकिंग कहते हैं। तो पहले प्र-, प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले खाद्य पदार्थ जैसे अनाज, दाल, कच्ची सब्जी आदि को तापक्रम के उपयोग द्वारा खाने योग्य बनाना या उसको टेस्टी बनाना या न्यूट्रिटिव वैल्यू को प्रॉपर बनाए रखने को ही अपन क्या कहते हैं, भोजन पकाना कहा जाता है। जैसे बेसिकली मैं ये कहता हूँ कि जो FOOD COOKING है वो किसे अपन कह सकते हैं कि जो अपन FOOD COOKING है वो अपन किसे कह सकते हैं, आपने भी पढ़ा है। जैसे मैं आपको शॉर्ट ट्रिक में बताता हूँ। FOOD COOKING का मतलब सीधा है, जैसे ये FOOD COOKING है, इसको अपन ऐसे कह सकते हैं कि जो भी रॉ मटेरियल है या जो प्राकृतिक रूप में पाया जाता है, या फिर अपन कैसे कह सकते हैं नेचुरल जो रूप में या नेचुरल रूप में जो पाया जाता है, इस नेचुरल रूप में जैसे अनाज, दालें, कच्ची सब्जी आदि को टेम्परेचर पे, टेम्परेचर या अपन कैसे कह सकते हैं हीट पे हीट हीट भी कैसा हो, एक बैलेंसिंग हीट हो तो उसको किस योग्य बनाया जाता है? ईटिंग योग्य। ईटिंग मतलब खाने योग्य अगर उसको बनाया जाता है तो उसको, और ईटिंग में भी क्या हो, उसकी जो न्यूट्रेटिव वैल्यू है, या जो न्यूट्रेटिव वैल्यू है मतलब अच्छी टेम्परेचर कैसा हो, न्यूट्रेटिव वैल्यू के अंदर। मतलब उसको जो टेम्परेचर पे अपन यूज़ करें, या जो टेम्परेचर है, या जो तापक्रम है, जो हीट देते हैं, उसको जो यूज़ करें, वो टेम्परेचर कैसा होना चाहिए, वो टेम्परेचर बहुत ही रो में उसके अंदर होना चाहिए, जिसके अंदर क्या हो कि उसकी न्यूट्रेटिव वैल्यू ख़त्म नहीं हो। मतलब अपन जैसे फैट, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, जैसे ये फैट है, ये कार्बोहाइड्रेट है, ये विटामिन्स है, ये प्रोटीन है, ये विटामिन है, ये मिनरल्स है, और ये जो विटामिन और मिनरल्स हैं इसकी न्यूट्रेटिव वैल्यू कम नहीं होनी चाहिए। जैसे दूध है उसके अंदर जो केस मोस्टली जो कैल्शियम पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है, तो ये जो पाए जाते हैं इसको अपन उस टेम्परेचर तक अपन गर्म करना है कि उसकी न्यूट्रेटिव वैल्यू क्या हो, ख़त्म नहीं हो। अगर उसकी न्यूट्रेटिव वैल्यू ख़त्म हो जाएगी तो उस दूध का कोई मतलब नहीं निकलेगा। तो उसको मोस्टली एक फिक्स टेम्परेचर पे अपन बॉइलिंग करते हैं, या उसको मिल्क को अपन क्या करते हैं, पाश्चुराइजेशन किया जाता है। मिल्क को कभी बॉइलिंग नहीं किया जाता, पाश्चुराइजेशन किया जाता है। तो पाश्चुराइजेशन उस मिल्क में क्या होता है, उसकी न्यूट्रेटिव वैल्यू में कोई नुकसान नहीं होता है। तो चलो अपन इसके नेक्स्ट कंटिन्यूटी में अपन डिस्कशन करते हैं। अब कंटिन्यूटी में अपने क्या डिस्कशन करते हैं, कंटिन्यूटी में अपन डिस्कशन कर रहे हैं कि ये जो फूड स्टफ है या जो कुकिंग फूड है उसके क्या उद्देश्य है। क्या उद्देश्य का मतलब क्या उसके एम्स हैं, अगर उद्देश्य है या क्या उसके एम्स हैं, जो मैंने आपको पहले भी बताया। फर्स्ट है भोजन को सुपाच्य बनाता है, ठीक है, भोजन को क्या बना है, सुपाच्य, मतलब इजीली डाइजेस्टिबल है, इजीली डाइजेस्टिबल बनाते हैं खाना अच्छी तरह क्या हो, इजीली डाइजेस्टिबल, इजीली डाइजेस्टिबल हो। और नेक्स्ट है भोजन को क्या बनाते हैं, टेस्टी बनाते हैं, टेस्ट का मतलब स्वादिष्ट बनाते हैं। भोजन को रोगाणु या जीवाणु को नष्ट करता है, मतलब उसके अंदर जो रोगाणु होते हैं या जो रोग उत्पन्न करने वाले को उनको क्या करता है, नष्ट करना है। सबसे पहले क्या है, इजीली डाइजेस्टिबल, डाइजेस्टिबल है उसको ये बनाते हैं। दूसरा चीज है स्वादिष्ट बनाते हैं, उसके अंदर जैसे अपन घी वगैरह या ये डालते हैं तो उससे क्या होता है, अपना जो फूड है या जो खाना बनता है वो क्या बनता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। उसके बाद उस टेम्परेचर तक गर्म करते हैं कि जहाँ तक उसकी क्या खत्म हो जाए, उसके जीवाणु उसके अंदर वो नष्ट हो जाए। उसके अंदर जैसे ऑयल के ऑयल डालते हैं, ये अपन कह सकते हैं जैसे अपने वेजिटेबल डालते हैं, टमाटर, हरी मिर्ची वो डालते हैं, तो उससे क्या होता है, भोजन एक आकर्षक होता है, अट्रैक्टिव होता है। और नेक्स्ट है भोजन की विभिन्नता लाना, मतलब भोजन को अलग अलग प्रकार के उसको पकाया जा सकता है, उसका अलग अलग टेस्ट होता है। आयु वर्ग, रोग विशेष के आवश्यकता भोजन को परिवर्तित किया जाता है। जैसे अपन स्पेशल डाइट में पढ़ा था, लो डाइट, हाई डाइट, कम sorry fibre diet, low fibre diet, इसको भोजन की गुणवत्ता को बनाए रखना, ये हमने आपको पहले बताया, उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू के बराबर बनाए रखना होता है। तो ये अपने मोस्टली सात इसके क्या पढ़े थे, अपने सात पढ़े थे इसके सिद्धांत पढ़े थे, ठीक हो, कि क्या इसके उद्देश्य क्या है और क्या इसका एम है। नेक्स्ट इसी की कंटिन्यूटी में अपन पढ़ते आते हैं कि जो अपन भोजन को पकाते हैं या जो फूड स्टफ अपन पका रहे हैं, ठीक है, आप भी पकाते हो अपने घर में, तो वो जो पका रहे हैं उसको क्या होना चाहिए कि उसका कोई ना कोई प्रिंसिपल होना चाहिए, मतलब उसका सिद्धांत होना चाहिए। तो मोस्टली कुकिंग मेथड है, तो इन कुकिंग को कैसे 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 फर्स्ट है कि पोषक तत्वों का संरक्षण होना चाहिए, कंजर्वेशन ऑफ न्यूट्रिएंट्स, कि अपन जो फूड प्रिपेयर करते टाइम अपन को ये ध्यान में रखना है कि इनके कौन से प्रिंसिपल को, फर्स्ट है अपने पोषक तत्वों को संरक्षण करना चाहिए, न्यूट्रिटिव वैल्यूज की खत्म नहीं होनी चाहिए, भोजन तैयार करने की एक अवधि होनी चाहिए, मतलब उसका डाइ ड्यूरेशन फिक्स होना चाहिए। जैसे मिल्क को अपन बॉईल करते हैं मोस्टली 15 से 30 मिनट तक बॉईल करते हैं, इससे ज़्यादा नहीं करते हैं। टेम्परेचर भी mostly low temperature, high temperature नहीं लेके जाते। नेक्स्ट है संसाधनों का उपयोग करते हैं, यूज ऑफ रिसोर्सेज, जो भी अपने संसाधन है, अवेलेबल रिसोर्सेज है, उसी को यूज करना है, दूसरे किसी से मांग के या परचेज करके नहीं लाते हैं। नेक्स्ट है संकट या खतरों से सुरक्षा, सेफ्टी फ्रॉम हजार्ड्स। जब भी कुकिंग अपन करते हैं तो उसके अंदर से फायर है, आग लगने का है या बर्न होने का है या इंजरी होने का है, ऐसे अपने खतरे हैं उसको भी ध्यान में रखते हैं। नेक्स्ट है विशेष समूह की आवश्यकता उनके अनुसार होना चाहिए, नीड्स ऑफ स्पेशल ग्रुप, मतलब जो भी अपन कुकिंग कर रहे हैं वो जैसा जो नीड है उसके अकॉर्डिंग होना चाहिए। नेक्स्ट है आहारिक लक्ष्य होना चाहिए, मतलब डाइट का क्या होना चाहिए, एक डाइटरी गोल्स होना चाहिए, किस डाइट से अपन प्रिपेयरिंग कर रहे हैं। तो वो ये अपने छः इसके मोस्टली अपने क्या पढ़े थे, अपने प्रिंसिपल्स अपने डिस्कशन किया था। जैसे फर्स्ट प्रिंसिपल है पोषक तत्वों का संरक्षण होना चाहिए, सेकंड है भोजन तैयार करने की एक अवधि या ड्यूरेशन होना चाहिए, थर्ड है यूज ऑफ रिसोर्सेज, संसाधनों का उपयोग में लेना चाहिए, और खाना पकाते टाइम ये प्रिंसिपल है कि जो सेफ्टी हजार्ड्स हैं या सेफ्टी फ्रॉम हजार्ड्स, मतलब जो हजार्ड जैसा जो खतरों से जो नुकसान है उसको अपन को ध्यान में रखते हैं। स्पेशल ग्रुप के लिए अपन को इसकी आवश्यकता हो सकती है, आहारी कोई ना कोई लक्ष्य हो सकता है, बिना लक्ष्य के अपन कोई काम नहीं करते। सातवां है प्रोटेक्शन ऑफ नेचुरल, प्राकृतिक गुणों की सुरक्षा करना होता है, मतलब उसकी सुगंध और टेस्ट बराबर आना चाहिए। नेक्स्ट है भोजन की स्वच्छता होनी चाहिए, मतलब स्वच्छता मतलब उसके शुद्ध होना चाहिए। और नेक्स्ट है पर्यावरण संरक्षण की जो भी अपने फूड काम में लिया है या जो खाना अपने प्रिपेयर किया है उसको क्या होना चाहिए, हर कहीं किस कहीं पे फेंकना नहीं चाहिए, उसे प्रदूषण नहीं फैलना चाहिए, मतलब खाने से प्रदूषण नहीं फैलना चाहिए। ये अपने आठ इसके क्या थे, प्रिंसिपल्स पढ़े थे। नेक्स्ट अपन इसकी कंटिन्यूटी में पढ़ते हैं कि जैसे अपने क्या क्या पढ़ा था, अपने पढ़ा था इसके अंदर कि कौन कौन से, फर्स्ट अपने पढ़ा था FOOD COOKING मेथड है, कुकिंग, जैसे FOOD COOKING क्या है। नेक्स्ट पढ़े थे अपने इसके जैसे डेफिनेशन या परिभाषा पढ़ी। सेकंड अपने इसके पढ़े थे प्रिंसिपल्स, इसके ही आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंस है। थर्ड अपन पढ़े हैं इसकी मेथड्स क्या हैं, मतलब कौन कौन से ऐसे मेथड्स हैं जिसके थ्रू ये अपन जो जो फूड स्टफ्स हैं इसको अच्छी तरह से या टेक्निक से मेथड हो सकता है, टेक्निक्स हो सकती हैं कि अपन फॉलो करते हैं। जैसे अपन टेक्निक्स की बात करें, अपने बहुत शॉर्ट एंड स्वीट में पढ़ेंगे कि अपने एग्जाम में अगर आपके पाँच नंबर का क्वेश्चन आए तो इजीली आप कर सकें। जैसे मेथड्स ऑफ कुकिंग, मतलब भोजन पकाने के कौन मेथड्स हैं। जैसे पहला अपने जल के द्वारा पकाते, मतलब वाटर कुकिंग की मेथड, जल द्वारा पकाने की अपन बात करें, जैसे उसमें जल, जल होता है तो सबसे पहले अपन को उसको बॉइलिंग करते हैं किसी भी चीज़ को, और मोस्टली बॉइलिंग कितना होता है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है, उसको बॉइलिंग पॉइंट बोलते हैं। किसी भी चीज़ को उबाल कर अगर अपन उस भोजन को पकाएँ तो उसको बॉइलिंग कहा जाता है। नेक्स्ट है सिमरिंग, खदखदाना। इसको सिमरिंग के अंदर अपन क्या करते हैं, लो टेम्परेचर पे ज़्यादा टाइमिंग में यूज में लेते हैं। नेक्स्ट मेथड है रिजाना या स्टीविंग का, स्टीविंग होता है, इसको किसी पैक बर्तन में अपन उसको काम में लेते हैं और टेम्परेचर फिक्स करते हैं। नेक्स्ट सेकंड टेक्निक से मेथड आता है अपना हवा के द्वारा भोजन को पकाना या एयर कुकिंग। ऊपर था वाटर कुकिंग की अपन बात करी थी, नीचे अपना एयर कुकिंग या हवा के द्वारा, जैसे रोस्टिंग अपन भूनते हैं, जैसे चनू का अपन क्या करते हैं, भूनते हैं। नेक्स्ट है धातु पे में भूनना, पान ब्रोलिंग, जैसे अपन क्या बोलते हैं, पान ब्रोलिंग का मतलब होता है जैसे अपन सब्जी बनाते हैं पैन में, उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल के फिर उसको बॉइलिंग करते हैं, पान बर्तन से रिलेटेड है। चिकना फैट कुकिंग, और मोस्टली अपन ये FOOD COOKING का तो खाना बहुत ही अच्छा लगता है, मुझे भी बहुत पसंद है, जैसे कचौरी, समोसे हैं। और उसके बाद में अपन नेक्स्ट बात करें कि फैट का जो खाना बनता है, आहा क्या बात है, ये चीज़ें हैं। तो शुष्क तलना, ड्राई फ्रूट्स होते हैं, जैसे उसको उसको सुखा के होता है, हल्का तलना होता है, जैसे अपन बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, मतलब तेल थोड़ा कम हो और उसके अंदर पकौड़े वगैरह बनाते हैं, वो होते हैं। और डीप फ्राइंग, डीप फ्राई के अंदर अपन क्या बनाते हैं, मोस्टली जो भी अपने फूड होता है वो सारा उस तेल के अंदर होता है। जैसे पूड़ी होती है वो डी सेलो फ्राई में हो सकती है, लेकिन अपने क्या बोलते हैं कचौरी और समोसे क्या होते हैं, डीप फ्राई में होते हैं। नेक्स्ट है तंदूर से पकाना, जिसको अपन क्या कहते हैं, बेकिंग टेक्निक कहा जाता है। नेक्स्ट है वाष्प द्वारा स्टीम कुकिंग। वाष्प का मतलब स्टीम कुकिंग होता है, एक डायरेक्ट मेथड होता है और एक इनडायरेक्ट मेथड होता है। स्टीम का मतलब होता है क्या होती है, स्टीम, स्टीम का मतलब भाप, अगर भाप के थ्रू अगर अपन किसी भी फ़ूड को पकाते हैं तो वो स्टीम के द्वारा डायरेक्ट हो सकती है और इनडायरेक्ट हो सकती है। और छठा मेथड ऑफ़ कुकिंग का क्या है, ये आपको भी पता है। छठा मेथड ऑफ़ कुकिंग क्या है, वो है वाष्प के द्वारा, प्रेशर कुकिंग। प्रेशर कुकिंग या वाष्प के द्वारा होता है, जिसे अपन कुकर के अंदर बनाते हैं। कुकर के अंदर जो भी चीज़ें बनती है उसको अपन बोलते हैं प्रेशर कुकिंग है। और एक होता है जैसे टोस्ट और ये होते हैं, ये माइक्रोवेव में पकाना, माइक्रोवेव में पकाना। तो मोस्टली सॉरी मोस्टली कितनी टेक्निक्स होगी अपने? मोस्टली अपने टेक्निक हुए सात प्रकार के मेथड ऑफ़ कुकिंग होते हैं। जल के द्वारा अपन जो कुकिंग करते हैं उसमें बॉइलिंग होता है, सिमरिंग होता है, दो और एक स्टीविंग होता है। नेक्स्ट है हवा के द्वारा एयर कुकिंग के थ्रू अपन करते हैं, वो रोस्टिंग करते हैं, भूनना होता है किसी भी चीज़ को, या पान ब्रोलिंग, ये दो टेक्निक उसकी है। तीसरा चिकनाई द्वारा पकाना, फैट, ऑयल, घी, इससे अपन जो चीज़ बनाते हैं। ड्राई फ्रूट्स होता है, ड्राई फ्रूट्स हैं, सेलो फ्राइंग है, मतलब कम हल्का तलना होता है, जैसे अपने होते हैं पराठा होता है। नेक्स्ट इसके अंदर समोसे होते हैं। और एक तंदूरी पकाना, बेकिंग, तंदूरी का आप देख, तंदूरी की रोटी देखो भट्टी में पकाते हैं, वो है स्टीमिंग, मतलब एक भाप के थ्रू पकाते हैं, डायरेक्ट स्टीमिंग हो सकता है और इनडायरेक्ट मेथड और प्रेशर कुकिंग में होता है और माइक्रोवेव में पकाना। ये मोस्टली क्या होगी अपनी एक टेक्निक हो गई। टेक्निक का मतलब ये चीज़ होती है जिसके अंदर अपने फिक्स अलग अलग फूड स्टफ को अलग अलग चीज़ में पकाया जाता है। अगर इस कंटेंट में अपन नहीं पकाया तो उस फूड की क्या हो सकती है, न्यूट्रिटिव वैल्यू खत्म हो सकती है। नेक्स्ट अपन बात करें जैसे स्टीविंग की बात करी थी। स्टीविंग का मतलब होता है कि पानी और भाप दोनों को ही कम रखकर भोजन को पकाया जाता है, वो स्टीविंग की बात करी थी। इसके अंदर मोस्टली ये चीज़ें जो मैंने आपको बताया इस हिसाब से आपको लिखनी है। एक चीज़ इसके अंदर अपन ने डिस्कशन करी थी कि पाश्चुराइजेशन किसे कहा जाता है। ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, कई बार छोटा क्वेश्चन है। पाश्चुराइजेशन किसे कहा जाता है? पाश्चुराइजेशन मोस्टली मिल्क का क्या किया जाता है, पाश्चुराइजेशन किया जाता है। पाश्चुराइजेशन का मतलब है कि इसके अंदर एक टेम्परेचर फिक्स होता है, टेम्परेचर मोस्टली 60 से तिरसठ डिग्री सेल्सियस होता है और इसके अंदर मोस्टली क्या होता है, और ये मोस्टली किसका पाश्चुराइजेशन किया जाता है, मिल्क का। दूध को हम आप पाश्चुराइजेशन टेक्निक के थ्रू अपन क्या करते हैं, बॉइलिंग करते हैं। और इसको मोस्टली कितनी देरी क्या है, 30 मिनट, मतलब मिल्क को 60 से तिरसठ डिग्री सेंटीग्रेड पर रख के और अगर उसको 30 मिनट तक किया जाए और उसके बाद में ये इतने टेम्परेचर पे लेके उसको 5 डिग्री, मतलब इससे 5 डिग्री सेल्सियस नीचे पे क्या करते हैं, स्टोरेज करते हैं, मतलब उसको रख लेते हैं। तो वो एक पाश्चुराइजेशन की टेक्निक है। आपके एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है कई बार, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मिल्क एग्जाम में ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि मिल्क का, मिल्क को कौन सी टेक्निक से अपन पास करते हैं या कुकिंग मेथड है, तो वो अपना पाश्चुराइजेशन आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। और इसके अंदर क्या टेम्परेचर रखा जाता है, तो 30 मिनट तक कितने डिग्री सेंटीग्रेड, 30 से तिरसठ डिग्री सेंटीग्रेड रखा जाता है। उसके बाद सीधा सडनली उसको 5 डिग्री सेल्सियस नीचे लाके उस दूध को अपन स्टोर किया जाता है। तो पाश्चुराइजेशन के उसके बाद में क्या टेक्निक है या उसके क्या लाभ हैं, बेनिफिट क्या है, इसके अंदर जीवाणु को नष्ट किया जा सकता है, लेकिन दूध को संरक्षित करने का आसान तरीका है। संरक्षित का मतलब है स्टोरेज, स्टोरेज किया जा सकता है, मतलब मिल्क को क्या किया जा सकता है, स्टोरेज किया जा सकता है। इसके अंदर जो विटामिन होते हैं उसको सुरक्षित रखा जाता है, मतलब इस टेम्परेचर पे क्या होता है, विटामिन का क्या डिस्ट्रो नहीं होते, मतलब वो क्या होते हैं, नष्ट नहीं होते हैं। और दूध को कभी भी 100 डिग्री टेम्परेचर पे नहीं लिया जाता है। अगर 100 डिग्री पे आप लेके जाते हैं तो उसके अंदर जो इसके विटामिन हैं वो क्या नष्ट हो जाएँगे, और जो जीवाणु है, जो हानिकारक जीवाणु है वो, और उसके बाद में जो अपने यूजफुल जीवाणु है वो भी नष्ट हो जाएँगे। नेक्स्ट, इसके अंदर जो प्रोटीन होता है या दूध शर्करा होता है उसमें न्यूनतम परिवर्तन होता है, मतलब इस टेम्परेचर पर रखेंगे तो अपने दूध में क्या होगा, जो पान के अंदर या जो बर्तन है उसके अंदर जो दूध नीचे जमता है या उसके जो खरचन आ जाते हैं नीचे जम जाता है, दूध लग जाता है, तो वो नहीं होता है। दूध को संरक्षित करने का सस्ते, सरलतम और सुरक्षित विधि है। इसको एक हमेशा सस्ती विधि है, इसको अपन अपने घर के अंदर मोस्टली इसी टेक्निक से मिल्क को पाश्चराइजेशन करें तो आपको more energy, more timing consume होगा, मोर एनर्जी कंज्यूम होगी, मोर क्या होगी आपकी इसके अंदर। <clears throat> नेक्स्ट अपन इसी कंटिन्यूटी में लेके आते हैं कि वो क्या है कि अगर इसका क्या इफेक्ट पड़ता है, किसका इफेक्ट पड़ता है कि अगर अपन इसको प्रॉपर वे में नहीं किए जाएं, भोजन प्रकार प्रभाव से क्या प्रभाव पड़ता है, जैसे अनाज वगैरह इसको अपन करें तो उसको अगर सही तरीके से अपन टेम्परेचर नहीं रखें तो उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू खत्म हो जाती है। दाल की प्रोटीन ज़्यादा होती है, अगर उसको हाई ज़्यादा उबालेंगे तो उसके अंदर बी विटामिन जो बी होता है, बी विटामिन होता है वो क्या होता है, नष्ट हो जाता है। हरी पत्तीदार सब्जियां को हाई टेम्परेचर पे लेके जाएंगे उसके अंदर विटामिन नष्ट हो जाते हैं। फ्रूट्स को फैट, कार्बोहाइड्रेट और जो विटामिन कम मात्रा में तब पानी की पर्याप्त मात्रा होती है, अगर उसको ज़्यादा अपन उसको टेम्परेचर पे लेके जाएंगे, हाई टेम्परेचर पे लेके जाएंगे तो जो वाटर का लेवल है तो वो क्या होगा, कम हो जाएगा। मतलब हीट कैसे होगी, ज़्यादा होगी और वाटर का लेवल क्या होगा, कम हो जाएगा। तो ऐसा नहीं करना है, तो उसको नॉर्मल टेम्परेचर पे अपन उसको वेजिटेबल और फ्रूट्स को कुकिंग करते हैं। और जैसे दूध है उसको पूरा पाश्चराइजेशन टेक्निक के अपन यूज़ करते हैं, जिससे उसके माइक्रो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, जो यूजफुल ऑर्गेनिज्म है वो डिस्ट्रॉय नहीं होते हैं। और मीट और फिश इसको लो टेम्परेचर पे पकाया जाता है। एग को हमेशा बहुत ही कम टेम्परेचर पे पकाया जाता है, जिससे उसके अंदर जो विटामिन बी होता है वो नष्ट नहीं होता है। और इसके अंदर मोस्टली एक एल्ब्यूमिन पाया जाता है वाइट एग के अंदर, वो भी क्या आता है, इसका बॉइलिंग करने पे वो जम जाता है। अंदर होता है ना पीला पीला सा अंदर अपन अंडे खाते हैं तो उसके अंदर। तो ये सारी अपने छोटा सा एक टॉपिक था अपना, मैं क्या था, FOOD COOKING मेथड कौन कौन से हैं, क्या प्रिंसिपल्स हैं, उस, उसकी टेक्निक कौन कौन सी हैं। तो ये अपने छोटा सा टॉपिक अपने डिस्कशन किया था, अपना सा बहुत छोटा सा टॉपिक अपने डिस्कशन किया और अपने छोटा सा टॉपिक डिस्कशन फिनिशिंग होता है। Okay, thank you, bye bye.